हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग सीखेंगे कि एक मशीन को हम लोग डोमेन से कैसे ज्वाइन करते हैं या कैसे कनेक्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले हमारे पास एक ये Windows Server 2012 लिया है मैंने। आप 19 सेम ही रहती कॉन्फ़िगरेशन, आप सेम कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें सबसे पहले ये कॉन्फ़िगर होना चाहिए, इसका DHCP DNS वगैरह सब कॉन्फ़िगर होना चाहिए। अगर आपको ये कॉन्फ़िगर करना सीखना है तो मेरे एक लास्ट वीडियो मैंने अपलोड करके रखा है, वो मेरा देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा। ठीक है, अभी क्या करना है, सबसे पहले हम लोग इसका IP check करेंगे, क्या रेंज का है हमारा सर्वर का IP जो भी है, जो हमने लिया हुआ है। ये देखिए 192.168.109 था अपना, एक बार इसको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये ऐसे करके आपको आपका एक स्टैटिक IP मिला होगा। आपको हम लोगों को कंप्यूटर उसके साथ अटैच करना है, सर्वर के साथ डोमेन में डालना है, इसको मशीन को डोमेन में डालना है। ये मैंने एक विंडोज़ 8.1 लिया है, इसका मैं डोमेन में डाल दूँगा अभी। ठीक है, अभी हम लोग इसका भी IP एक बार रेंज चेक करेंगे। इसका सेट करना बताता हूँ क्या डालना आपको उधर। चेंज अडेप्टर सेटिंग्स क्लिक किया, राइट क्लिक, प्रॉपर्टीज़, इधर आपको वो IP डालना दे बताता हूँ आपको। सर्वर का जो IP होता है, इधर आपको वो IP डालना है। अगर आप सिंगल उसमें कर रहे हो, अगर आपका सिंगल लाइन है तो उसमें आप ये कर सकते हो। अगर मल्टीपल लाइन है तो उसके लिए अलग कॉन्फ़िगरेशन होती है। आप सिंगल का दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये वाला जो IPv4 address है ये आपको इधर डालना है, 109 वाला, 192.168.1.109, 109 जो मैंने उसका IP बताया आपको, वो डालना है जो आपके पास ऑलरेडी होगा। ठीक है, एक बार डिसेबल करके इनेबल करेंगे इसको, एक बार ज़रूर कर लेना है, एक बार डिसेबल इनेबल इसको। स्टेटस वगैरह चेक कर लेते हैं इसका एक बार। ठीक है, अभी हमें लोग my computer पे जाना है, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़ में एक्सपेंड कर, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़। ये अभी वर्क ग्रुप में आपका मशीन, अभी हम लोगों को इसको डोमेन में डालना है। हाँ, इधर से भी कर सकते हैं आप, एडवांस सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करके सेम ही रहती है कॉन्फ़िगरेशन। चेंज डोमेन सेलेक्ट करेंगे। इधर डोमेन, आप डोमेन क्या होता है, जो आपका एक जो सर्वर मशीन का जो नेम होता है, दिखाता हूँ अभी। ये my computer में जाके देख सकते हैं सर, इधर भी देखो, ये देखो, ये परिधिमान करके मेरा एक .com करके एक डोमेन है जो सर्वर के लिए होता है। दिखा देता हूँ आपको my computer, उधर से भी वेरीफाई कर सकते हैं आप। My computer right click properties, ये देखिए डोमेन आपका क्या दिया हुआ है, ये मेरा परिधिमान करके ऐसे एक डोमेन दिया हुआ है जो क्रिएट किया हुआ है मैंने, ठीक है। इधर आप परिधिमान, ठीक है, और ओके प्रेस करेंगे। .com नहीं लगाना है, प्रेस ही कर लिखना बस। आपका यूज़र नेम क्या होता है, जो यूज़र नेम जो सर्वर से जिससे आप लॉगिन हो, ये देखिए, मतलब आप एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र, जो भी आपका यूज़र लॉगिन है, एडमिन है, एडमिनिस्ट्रेटर है, उससे आप लॉगिन करेंगे। ओके, अभी इधर आपको पासवर्ड डालना है आपका, मतलब जो सर्वर का पासवर्ड होता है वो डालना आपको इधर, इस सर्वर का 2012 सर्वर से जो भी लॉगिन किया आपने, ना कि इस मशीन का नहीं देना आपको, इधर उस मशीन का सर्वर का देना है आपको इधर यूज़र नेम और पासवर्ड। ओके प्रेस कर दिया है। तो इतने अभी ये डोमेन में जाएगा। आप प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट ज़रूर कर देना प्लीज़। देखिए welcome to the Paridiman dot domain, ये डोमेन में चला गया आपका मशीन। ओके ओके प्रेस करेंगे, ठीक है। You must restart your computer, एक बार रिस्टार्ट होने दो मशीन को, इसको क्लोज कर देंगे, रिस्टार्ट करके आएंगे एक बार, लॉगिन करेंगे इधर।
ठीक है, इसको लॉगिन करते हैं अभी। एक बार बैक जाते हैं और अदर यूजर सेलेक्ट करते हैं इधर। अभी मेरे को क्या डालना है, इधर मेरे को जो डोमेन डालना है, डोमेन क्या था मेरा, परिधिमान, PARIDHIMAN administrator. ठीक है, अभी वही पासवर्ड डालना है सर्वर वाला। ठीक है, इधर आप लॉगिन कर लेंगे, सबमिट क्लिक। अभी जो मेरा डोमेन में है ना, जो ये मशीन है मेरा अभी डोमेन में चला गया है और अभी ये डोमेन में लॉगिन हो जाएगा। आपको भी ऐसा ही करना है सेम, आपका मशीन डोमेन में चला जाएगा फिर जो भी क्लाइंट मशीन है आपकी। ठीक है, ये स्टार्ट होके आ गया मशीन वो। अभी आपको एक बार दिखा देता हूँ ये मशीन डोमेन में गया है या नहीं गया है। my computer पे जिस पीसी पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़, ये देखिए ये डोमेन के नीचे आपका अभी आ गया है डोमेन जो सर्वर से, मीन्स क्या है कि आपका मशीन अभी डोमेन में चला गया है, आपका मशीन अभी डोमेन में चला गया है। ओके, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है कि विंडोज़ आपका डोमेन में नहीं जा रहा है, कोई भी इश्यू हो तो मेरे को आप कमेंट कर सकते हो। और please subscribe my channel and share and like. यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको एक बार चेंज सेटिंग में जाके, ये देखिए चेंज, ये देखिए इधर आपका डोमेन में आ गया domain.com। ठीक है।